हेलो स्टूडेंट, आप सभी का कोटा साइंस हब चैनल पे हार्दिक स्वागत। This is Prabha Verma, your biology teacher here. आज का जो हमारा टॉपिक है बड़ा इंपॉर्टेंट है, जो आप देख भी रहे हो, status of virus, chapter second, biological classification. इससे पहले बेटा चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें और ज़्यादा से ज़्यादा आप इसे सब्सक्राइब भी करवाएं ताकि कोटा जैसी क्लासेस आपको हमारे अपने चैनल पे प्रोवाइड कर सके हम। So start, status of virus. Virus जो है अपने आप में बड़ा ही इंटरेस्टिंग एक वर्साटाइल ऑर्गेनिज्म है। कैसे? वायरस जो है एक लेटिन वर्ड से लिया गया है जिसका नाम है पॉइजन। मतलब वायरस का मीनिंग क्या है बेटा? पॉइजन, एक टाइप का जहर या एक टॉक्सिक है और बहुत ही हार्मफुल भी है। ठीक है, डिफरेंट डिजीज वायरस कॉज करता है। It is a nucleoprotein entity. ये एक न्यूक्लियोप्रोटीन एंटिटी है। एंटिटी का मतलब होता है एक छोटी सी यूनिट, ओके। और इसमें न्यूक्लिक एसिड भी है और प्रोटीन पार्ट भी है, which is able to utilize the synthetic machinery of a living cell of another organism for its multiplication, which does not involve growth and division. कहने का मतलब क्या है बेटा, ये एक टाइप की सिंथेटिक मशीनरी को यूज करता है। जिस सेल के अंदर ये एंटर करेगा, मतलब जो होस्ट है, होस्ट सेल की जो सिंथेटिक मशीनरी है, जैसे कि अगर हम डीएनए की बात करते हैं या आरएनए की बात करते हैं, उनको ये यूज करता है खुद के मल्टीप्लीकेशन के लिए, which does not involve growth and division. जो क्या करेगा, उस सेल को अब ना डिवाइड होने देगा ना ग्रोथ करने देगा और खुद अपने आप में ये मल्टीप्लाई होता चला जाएगा, ताकि उस होस्ट पे पूरा ये उसको क्या कर ले, काबू पाले उसके ऊपर और खुद को मल्टीप्लाई करता जाए। Virus term was coined by Pasteur. ये लुइस पाश्चर ने वायरस टर्म को कॉइन किया है। It was discovered by Ivanovsky. जो वायरस था वो इवानस्की नाम के साइंटिस्ट ने डिस्कवर किया है। ऐसी छोटी छोटी बातें आप याद रखें क्योंकि ये आपके जो है वन वर्ड या एमसीक्यू में हेल्प करता है। Now by Jeranek called it contagium vivum fluidum. आप ध्यान दें, यहाँ पे साइंटिस्ट का नाम बड़ा इंपॉर्टेंट है, कॉन्टाजियम वाइवम फ्लूइडम। इसका मतलब है living infectious fluid, living infectious fluid, okay. तो वायरस क्या है? एक लिविंग इंफेक्शियस फ्लूइड है जो जैसे बॉडी से बाहर है इनर्ट है, लेकिन जैसे ही बॉडी के अंदर एंटर करता है it turns into living and it causes a infection. So now some other properties of virus. Stanley crystallized TMV. What is TMV? It is tobacco mosaic virus. अब ये देखो ये क्या है, टोबैको मोज़ेक वायरस प्लांट्स में एक डिजीज कॉज कर देता है, ठीक है, जिसे हम टोबैको मोज़ेक वायरस जो है इसका एक पैथोजन हो गया और ये स्टैनले ने सबसे पहले क्रिस्टलाइज किया था।
पोलियो वायरस जो पोलियो कोज करता है, it was cultured for the first time in human cell. ध्यान रखना कि ह्यूमन सेल के अंदर फर्स्ट टाइम जो आपका वायरस था वो कल्चर किया था एंडर्स ने। ऐसे थोड़े से साइंटिस्ट के नाम यहाँ पर आएंगे और आप कोशिश करेंगे बेटा कि इन नाम को लर्न कर सकें। Now virus can not grow on living culture medium. Virus किसी लिविंग कल्चर मीडियम पे ग्रो नहीं कर सकता है। अगर आप उसको कल्चर करना चाहें तो वो नहीं कर सकते हैं, क्योंकि इसको एक लिविंग सेल की जरूरत होती है, तभी ये मल्टीप्लाई करेगा और इसका मेटाबॉलिज्म भी जो है वहां से ये अपना क्या करेगा, मतलब उस चीज को एक्सट्रैक्ट करेगा। जब इसको लिविंग सेल मिलेगा तब ही ये मेटाबोलाइज हो पाएगा और तब ही ये मल्टीप्लाई होगा। किसी लिविंग कल्चर मीडियम पे इसको हम ग्रो नहीं कर सकते हैं। Virus is a obligate parasite. ये बात आप देखें, ये बड़ा अच्छा सा है पॉइंट इसके अंदर। वायरस एक ऑब्लिगेट पैरासाइट है। इसका मतलब क्या होता है, जब तक ये होस्ट सेल के बाहर है ये इनर्ट है। इनर्ट का मतलब क्या है बेटा, इनएक्टिव। ये इनएक्टिव है, लेकिन जैसे ही ये होस्ट सेल के अंदर एंटर करता है it becomes active. तो एक इनर्ट वायरस को हम वायरॉन के नाम से जानते हैं। वायरॉन ये एक इनर्ट वायरस है। ऑलराइट, तो ये कुछ अच्छी सी प्रॉपर्टीज हैं जो आपको याद करनी पड़ेगी। So next is virus can be stored and crystallize. Yes, virus को हम इनडेफिनेटली स्टोर भी कर सकते हैं और उसको क्रिस्टलाइज भी किया जा सकता है। बायोसिंथेटिक मशीनरी वायरस में एब्सेंट रहता है, वो प्रेजेंट नहीं है। A virus does not grow. देखो बेटा, जैसे मैंने अभी थोड़ी देर पहले भी बताया था आपको, वायरस एक इनर्ट ऑर्गेनिज्म है, मतलब जब तक ये बॉडी से बाहर है ये इनर्ट है, लेकिन जैसे बॉडी के अंदर एंटर करता है it then only can multiply itself. तो वायरस अपने आप से ग्रो नहीं कर सकता। It does not divide and reproduce. ये रिप्रोड्यूस भी नहीं करेगा, डिवाइड भी नहीं होगा। <clears throat> So a virus requires a vector for the transfer from one host to another. अब आप देखिए, एक वायरस को ट्रांसफर होने के लिए एक वेक्टर की जरूरत होती है। अब वेक्टर क्या है? वेक्टर का मतलब क्या है बेटा, यहाँ पे एक व्हीकल से है जो उसको ट्रांसफर करेगा, या एक कैरियर से है कि जो उसको कैरी करे from one organism to another. तो आप देखते हैं जैसे हम बोलते हैं कि वायरल हो गया है, तो वायरल कैसे किसी एक मतलब किसी भी एक ऑर्गेनिज्म को होता है या एक किसी भी पर्सन को होता है। आप देखते हैं जैसे अगर वो कफिंग है, स्निचिंग है, खांसते हैं, तो वो वायरस हवा में सस्पेंडेड है और वो इन्फेक्टेड एयर जब कोई दूसरा पर्सन इनहेल करता है so virus can be transmitted. जैसे हमने देखा कोरोना वायरस कैसे ट्रांसमिट हो रहा था, जस्ट बाय टच ओनली। या आपने देखा कि जैसे हवा में सस्पेंड है आपका कोरोना वायरस, कम से कम 9-10 घंटे तक जिस चीज को टच हुआ है या हवा में अगर ये कोरोना वायरस है तो ये 9-10 घंटे तक वहां पे रहता है। अब उस दौरान अगर काफी सारे लोग उस जगह को टच करते हैं या फिर वो इन्फेक्टेड एयर को इनहेल करते हैं तो कोरोना वायरस उनके अंदर ट्रांसमिट हो जाता है। अब साइज की बात करेंगे हम। अब वायरस जैसे मैंने बताया एक स्मॉलेस्ट एंटिटी है, एक छोटी यूनिट है।
तो इसका साइज 10 नैनोमीटर जो कि फुट और माउथ वायरस के अंदर देखा गया है, और 1 माइक्रोमीटर मेगा वायरस के अंदर आप देखें 1 माइक्रोमीटर जो है आपका साइज काफी बड़ा है। ये मेगा, मेगा का मतलब बड़ा होता है, मेगा वायरस। और ये आपका रिसेंट ही डेवलप हुआ है 2013 में। ऑलराइट, और इसके अंदर काफी सारे जीन्स भी आ जाते हैं, कम से कम 2500 जीन्स यहाँ पर हैं जो लिपिड, प्रोटीन, फैट मेटाबॉलिज्म को अफेक्ट भी करते हैं। Now let's discuss about its shape. It may be helical. TMV के अंदर, टोबैको मोज़ेक वायरस के अंदर एक हेलिकल शेप देखने को मिल सकती है। हेलिकल is like this, जैसा डीएनए होता है कुछ वैसी shape. It may be cuboidal, जो पोलियोमाइलिटिस वायरस के अंदर जो पोलियो कोज करता है उसके अंदर आपको कुबॉइडल शेप देखने को मिलेगी। Next is the binal. Binal shape हमें बैक्टीरियोफाज जैसे कि T2 एक बैक्टीरियोफाज। बैक्टीरियोफाज क्या है बेटा? Phage that means the virus. तो एक वायरस जो बैक्टीरिया के ऊपर अटैक करे या इन्फेक्ट करे उसे हम कहते हैं बैक्टीरियोफाज। तो इसमें क्या है आपका dsDNA, double stranded DNA जो है वो प्रेजेंट होता है। नेक्स्ट हम बात करेंगे क्लासिफिकेशन की। So on the basis of genetic material, ये पार्ट आपका इंपॉर्टेंट है, ऐसे आपके एमसीक्यू बनते हैं या neet एग्जाम में भी आपको क्वालिफाई करने में हेल्प करते हैं। On the basis of genetic material, deoxyvira and ribovira. Deoxyvira जिसके अंदर डीएनए जेनेटिक मटेरियल होता है, इन्हें हम डीएनए वायरसेस भी कहते हैं। राइबोवायरा जिसके अंदर आरएनए जेनेटिक मटेरियल होगा, इन्हें हम आरएनए वायरस कहते हैं। अब यहाँ पे आप देखें डीऑक्सी हेलिका, डीऑक्सी क्यूबिका या डीऑक्सी बाइनेला, ऐसे कुछ इसके एग्जाम्पल रहेंगे। सेम यहाँ पर भी राइबोहेलिका, राइबो क्यूबिका, तो इसके एग्जाम्पल आपके पोलियो वायरस या HIV। HIV क्या है? जो एड्स कॉज करता है, एड्स, ठीक है ना। तो ये टाइप का आपका रेट्रो वायरस कहलाता है। ये पॉइंट थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है यहाँ पे। और फुल फॉर्म आपकी क्या है? ह्यूमन इम्यूनो डेफिशिएंसी वायरस या acquired immuno deficiency syndrome. So now let's discuss about its type. Now viruses are host specific. See what host specific है, that means they need a particular host for their multiplication. Alright, तो जैसे कुछ आपके वायरस प्लांट्स में हैं, कुछ एनिमल्स में, ह्यूमन बींग्स में या कुछ अदर लोअर ऑर्गेनिज्म में प्रेजेंट होते हैं। तो उस बेसिस पे हम इनको 3 ग्रुप्स में डिवाइड करेंगे। The first one is the plant virus, that is phytophaginae. Phyto relates to plant and phaginae relates to virus. Alright, अब इसके एग्जाम्पल हम देखते हैं। ये जैसे प्लांट में है, आपको बता दिया TMV जो मैं बार बार आपको बता रही हूँ, टोबैको मोज़ेक वायरस। ऐसे दूसरे और भी वायरस हैं, Tomato leaf curl virus, जिसमें ये लीफ की कर्लिंग कर देते हैं तो लीफ अफेक्ट हो जाता है, लीफ अफेक्ट होता है तो पूरा प्लांट अफेक्ट होता है। ऐसे और भी वायरस हैं आपके, like banana bunchy top virus. तो डिफरेंट टाइप के वायरस जो प्लांट में स्टडी होते हैं, these are phytophagini. Second is the animal virus, that means zoophaginae. Zoo means relates to animal, phagini virus. तो ये कहाँ है बेटा आपके? एनिमल्स में भी है और ह्यूमंस में भी देखने को मिलेंगे। जैसे पोलियो वायरस बार बार आपको बताया है, H1N1 swine flu virus. तो आप देखिए, अब ऐसा नहीं है कि जो डिस्कवरी हो चुकी है उसके बाद कोई वायरस डिस्कवर नहीं हुआ है। अभी रिसेंटली हमने देखा ही है कोरोना वायरस, और दोबारा से ये प्रीवेल करता जा रहा है। या इसके कोई नए वेरिएंट आ जाते हैं, हंता वायरस आ गया, ठीक है ना। तो ऐसे नए नए वायरस यहाँ पर देखने को मिलते हैं। नेक्स्ट है H5N1, that means bird flu virus, जो बर्ड की वजह से फैलते हैं। तो आप कई बार देखते भी हैं, जैसे जो फॉल्स वगैरह हैं या चिकन्स हैं, उनके एग का प्रोडक्शन स्टॉप कर दिया जाता है क्योंकि उन बर्ड्स में वायरस आ जाता है। Third one is the phagini. Phagini is what? They parasitize lower organism. ये कुछ लोअर ऑर्गेनिज्म को पैरासिटाइज करते हैं, मतलब बैक्टीरियो वायरस या बैक्टीरियोफाज। ये क्या है? बैक्टीरियल वायरस, मतलब वायरस जो बैक्टीरिया को अटैक करता है। T2 virus हमने देख लिया है। और नेक्स्ट है आपका कॉलीफेजेस। कॉलीफेजेस जो क्या है, हमारे स्मॉल इंटेस्टाइन के अंदर ई कोलाई को अफेक्ट करेगा। ऐसे और भी बहुत सारे वायरस आ जाते हैं, एल्गल वायरस है, फंगल वायरस है, यीस्ट वायरस है। ऑलराइट, तो आज का सेशन हम इतना ही रखेंगे और नेक्स्ट वीडियो में मैं टॉपिक को कंप्लीट करूंगी क्योंकि थोड़ा लेंथी टॉपिक है। आप यहाँ तक इस टॉपिक को अच्छे से रीड आउट करें और इन केस कोई आपका डाउट है तो आप मुझे बताएं, और चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें। स्वस्थ रहें, मस्त रहें, पढ़ते रहें।